अस्सलाम वालेकुम मैं जुलेखा अरफात Zulekhaskitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं halwai jaisa डेढ़ किलो का gajar ka halwa, एकदम मज़ेदार। तो चलिए शुरू करते हैं। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्वीट डिश बनाते हैं आज। चलिए, ये है डेढ़ किलो लाल गाजर जो ठंडी में निकलती है, बट आप चाहें तो थ्रू आउट द ईयर जो ऑरेंज गाजर मिलती है उससे भी बना सकते हैं। इसके देखिए मैंने दो पीस किए, छील निकाल ली और ऊपर और नीचे से इसे काट लिया है और इसे धो लीजिए बहुत अच्छे से और पोंछ लीजिए। उसके बाद ना मैंने इस तरीके से पीसेस कर लिए। अब आप चाहें तो खुरच सकते हैं, लेकिन मेरे पास उतना समय नहीं होता है और बहुत सारी लेडीज़ के पास नहीं होता है। तो इस बार मैंने क्या किया, ब्लेंडर में डाल दिया और इसे इस तरीके से पीस लिया। अच्छा, अब ब्लेंडर में तो ये है कि एकदम फाइन नहीं होंगे, जैसे आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने किया। लेकिन अगर आप चाहें तो मिक्सर जार के अंदर डाल कर भी इसे पीस सकते हैं। जब आप अगर मिक्सर जार के अंदर डाल कर पीस रहे हैं ना, तो एकदम ज़्यादा मत पीसिएगा। ऐसा कीजिएगा, ऐसा पीसिएगा ना कि वो ऐसा दरदरा सा दिखना चाहिए, ठीक है ना। अब आप देख सकते हैं मैंने एकदम एक तरीके के सारे पीस लिए हैं। तो अब हम चलते हैं इसे बनाते हैं। अब एक कढ़ाई के अंदर दो टेबलस्पून असली घी के डालिए। बेस्ट होगा असली घी ही, आप डालडा भी डाल सकते हैं, बट मैंने असली घी का इस्तेमाल किया है। 50 ग्राम्स मैंने यहाँ पर काजू लिए और 50 ग्राम्स बादाम लिए हैं। बादाम के मैंने एक एक दो दो पीसेस कर लिए हैं और इसे मीडियम आंच कर कर फ्राई कर लीजिए। आपने तब तक फ्राई करना है जब थोड़े से क्रिस्पी टाइप हो जाए, बस वहाँ तक ही आपने फ्राई करना है कुछ सेकंड्स के लिए ही। जब अच्छे क्रिस्पी हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर प्लेट के ऊपर रख दीजिए साइड पर। ये फ्राई करे हुए बादाम और काजू को साइड पर रख दीजिए। तीन टेबलस्पून फिर से असली घी का डाल दीजिए, आप कम भी डाल सकते हैं। चूल्हा मैं फिर से फास्ट आंच पर चालू कर देती हूँ और इसमें डाल दीजिए जो हमने साइड पर खुरच, आपने अगर खुर्ची है वो डाल दीजिए गाजर, या मेरी तरह अगर आपने ब्लेंडर में ब्लेंड की है इस तरीके से तो डाल दीजिए, या फिर आपने पीसी हो मिक्सर जार के अंदर तो डाल दीजिए। किसी भी तरीके से आपने इसे खुरचा हो, पीसा हो या किया हो उसे डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए और इसे बार-बार चलाते हुए दो मिनट तक भून लीजिए हमारी गाजरों को। जब बार-बार चलाते हुए दो मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर तकरीबन पाँच से छः मिनट तक पकने दीजिए। आप चाहें तो पाँच छः मिनट के अंदर एक दो बार आप बीच में चला सकते हैं। चलिए, टोटल मैंने छः मिनट इसे ढक कर पकाया था, बीच में एक दो बार मैंने चला लिया था। अब एक बार खोल लीजिए और फिर से चला लीजिए तो आप देखेंगे कि सॉफ्टनेस है, लेकिन हल्की सी आपको पता चल रहा है कि आप गाजर खा रहे हो, मतलब थोड़ी सी क्रंचीनेस है। अब इस समय डाल दीजिए एक कप दूध। ये 220 एम एल वाला कप था मेरा, और ये है 200 ग्राम मावा। मावा मैंने है ना ऑनलाइन मंगाया था और बहुत ही आसानी से मिल गया था मुझे। अब इसे एक बार चला लीजिए और ये जो मावा है ना बस मेल्ट होए तक इसे पहले तो पका लीजिए, बार बार चलाते रहिएगा। आधे एक मिनट के अंदर तो आप देखेंगे मावा पूरी तरीके से घुल चुका है, इसके अंदर आप देख सकते हैं। तो अब मैं डाल देती हूँ इलायची, दो तीन इलायचियों को इस तरीके से हाथों की मदद से थोड़ा सा खोल लीजिए और ऐसे डाल दीजिए। आप इलायची पाउडर डाल सकते हैं, आप इलायची को कूट कर डाल सकते हैं। मैंने तीनों इलायची को खोल कर डाला है। अब इसे चला लीजिए और इसे ढक कर छः सात मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए। चलिए टोटल सात आठ मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जो मैंने दूध डाला था वो कितने हद तक इवेपोरेट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और मावा भी बहुत अच्छे से पक चुका है। तो यहाँ पर अब मैं डाल देती हूँ शक्कर। चूल्हा पहले तो मीडियम आंच कर दीजिए और इसमें मैं डाल देती हूँ 300 ग्राम जितनी शक्कर। आप कम या ज़्यादा शक्कर अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। पहले मैंने थोड़ी डाली है, मिक्स की है और बाकी की बची हुई मैं बाद में डाल रही हूँ। उसी समय जब एक बार मिक्स कर लेते फिर सेकेंड टाइम मैं यहाँ डाल रही हूँ। इसे भी चला लीजिए और मीडियम आंच पर तब तक पकाएं जब तक है ना ये अभी देखेंगे आप शक्कर डाली हुई ना तो आप देखेंगे थोड़ा सा वाटरी हो जाए। ये जाहिर सी बात है शक्कर मेल्ट होगी तो वो लिक्विड फॉर्म में आ जाती है। देखिए अब लिक्विड फॉर्म को हमें मीडियम आंच पर सुखाना है। तो अब जब शक्कर ऑलमोस्ट ड्राई हो जाए मीडियम आंच पर, कुछ समय लगेगा चार पाँच मिनट, और इसे बार बार चलाते रहिएगा तो शक्कर पूरी तरीके से ऑलमोस्ट ड्राई हो जाएगी। तो ये देखिए जो हमने शक्कर डाली थी वो कितने हद तक ड्राई आउट हो चुकी है, आप देख सकते हैं पूरी घुल चुकी है और ड्राई आउट हो चुकी है। तो अब यहाँ पर ना मैं, और चूल्हा मीडियम पर ही था हाँ, और अब मैं डाल देती हूँ फिर से दो टेबलस्पून जितना असली घी। अब घी भी डालिएगा तो मज़ा आएगा ना। हमारी देसी इंडियन ये जो स्वीट डिशेस हैं उसमें देसी घी ना डालें तो मज़ा किस बात का। अब यहाँ पर वो जो हमने ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करके रखा था वो आधे डाल दीजिए। अब आप चाहें तो पूरे भी डाल सकते हैं, मैं थोड़े से प्रेजेंटेशन के लिए साइड पर रखी हूँ। इसे मिक्स कर लीजिए और इसे ढक कर स्लो आंच पर रहने दीजिए पाँच मिनट तक। चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। और मैं यहाँ मीडियम आंच करके आपको बता देती हूँ कि अब आप देख सकते हैं साइड से है ना घी ऊज आउट हो, जो हमने घी डाला था। तो ये जो हलवा आप जब बनाते हो ना, इसकी खासियत ये होती है, मतलब आपको ऐसा लगता है कि कब पता चलता है कि हलवा पक गया, पता तब चलता है जब घी ऊज आउट होता है और ये जो हमारा हलवा है ना ये पैन छोड़ देता है और सारी चीज़ जो भी आपने डाली है वो सारी ड्राई आउट हो जाती है। तो मैं यहाँ पर चूल्हा कर देती हूँ बंद और पहले चख लेती हूँ। बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है खाने में। तो इसे अब मैं एक प्याले में निकाल लेती हूँ गर्मा गर्म। और ये देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है माशाल्लाह। कुछ मैंने कलर इस्तेमाल नहीं किया है, आपने देखा कुछ भी नहीं डाला है। ये देखिए क्या बढ़िया लग रहा है हमारा गाजर का हलवा माशाल्लाह।
अब मैं ना इसके ऊपर थोड़े से जो ड्राई फ्रूट साइड पे रखे थे वो सारे डाल देती हूँ। और मैंने थोड़ा सा है ना mawa भी थोड़ा सा संभाल के साइड पर रख दिया था, वो भी थोड़ा सा इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देती हूँ। और ये बन गया हमारा गर्मा गर्म gajar ka halwa. कुछ लोगों को ठंडा पसंद है, कुछ लोगों को वार्म करके पसंद है, मुझे तो भैया वार्म करके पसंद है। आपको कैसे पसंद पसंद है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और हाँ, शक्कर अपने स्वाद अनुसार इस वाली रेसिपी में डालिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।